राई को रुई दिल ही दिल में बात कर।
ओम शांति। बाबा के हम सब बच्चे ईश्वरीय ज्ञान को धारण कर बाबा को याद करते हैं, फिर याद की शक्ति से उस ज्ञान का स्वरूप बन जाते हैं। और जब स्वरूप बनते हैं तो सेवा ऑटोमेटिकली होने लगती है। हमारे स्वभाव से, बदले हुए संस्कारों से, वाचा से, दृष्टिकोण से ऑटोमेटिकली आत्माओं को प्रेरणाएं मिलती रहती हैं। उन्हें बाबा का परिचय मिलता रहता है। और हमारे भीतर भी ईश्वरीय ज्ञान के आधार पर उमंग, उत्साह बढ़ता रहता है। ये बड़ा हुआ उमंग, उत्साह सदा कायम रहे, ये हम सभी चाहते हैं। परंतु प्रैक्टिकल क्या होता है? शुरू में अवस्था ऊपर होती है, फिर धीरे-धीरे नीचे होने लगती है। क्या कारण है कि ये नशा स्थायी नहीं रहता? और जिन आत्माओं को नशा रहता है उनकी निशानियां क्या होती हैं? आज इन सभी प्रश्नों के उत्तर हम बाबा के महावाक्यों में समझेंगे। तो अभी सुनते हैं बाबा के महावाक्य। आज है 7 दिसंबर 2023। बाबा के मधुर महावाक्य हैं, मीठे बच्चे, पुरानी दुनिया से ममत्व छोड़ सर्विस करने का उमंग रखो, उल्लास में रहो, सर्विस में कभी थकना नहीं है। कितनी सारी बातें ना बाबा ने शुरू में ही दो लाइनों में कह दी। क्या करना है? सर्विस का उमंग रखना है, परंतु उसके लिए पुरानी दुनिया से ममत्व छोड़ना है। दूसरा, फिर उल्लास में भी रहना है और सर्विस में थकना नहीं है ना। प्रश्न है, जिन बच्चों को ज्ञान का नशा चढ़ा होगा, ज्ञान का भी नशा चढ़ता है, उनकी निशानी क्या होगी?
सब चेक करेंगे अपने अंदर, क्या हमारे अंदर ये निशानियां हैं? उत्तर है, उन्हें सर्विस का बहुत बहुत शौक होगा। हम्म, सबको है ना शौक। वह सदा मनसा और वाचा सेवा में तत्पर रहेंगे। सबको बाप का परिचय दे सबूत देंगे। हम्म, बाबा का परिचय देते हैं ना, तो सबूत देते हैं बाबा का। बादशाही स्थापन करने निमित्त सहन भी करना पड़े तो सहन करेंगे। हम्म, जब आप इतने ऊंचे लक्ष्य की ओर बढ़ते हो तो कई बातों को सहन करना पड़ता है, तो ऐसे बच्चे सहन भी करेंगे। बाप के पूरे पूरे मददगार बन भारत को स्वर्ग बनाने की सेवा करेंगे। हम्म, तो चढ़ा है सबको नशा, ऐसा नशा। गीत है, माता ओ माता तू सबकी भाग्य विधाता।
सबकी भाग्य विधाता माता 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 सबकी भाग्य विधाता माता।
ओम शांति। अब नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार बच्चे माता को जानते हैं। गीत तो गा रहे हैं, सुन रहे हैं, परंतु जानते नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार है। माँ को जानते हैं तो ज़रूर बाप को भी जानेंगे। यह माँ बाप सौभाग्य विधाता और भाग्य विधाता है। हम्म? सौभाग्य विधाता उनको कहेंगे, नोट करेंगे सभी, जो पुरुषार्थ कर अपना पूरा सौभाग्य बनाते हैं। पूरा सौभाग्य, कम नहीं। सूर्यवंशी चंद्रवंशी घराने में वर्षा लेते हैं, सो भी नंबरवार।
बहुत तो ऐसे भी हैं जैसे भील होते हैं ना, हम्म, क्या करते हैं भील, बहुत साधारण प्रजा में जाकर जन्म लेंगे, हम्म, जैसे कि समझ ही नहीं आता है, वह मर्तबा नहीं पा सकते। बाप तो ज़रूर समझाएंगे, बच्चे इस पुरानी दुनिया से ममत्व मत रखो। क्यों होता है ऐसी स्थिति, क्यों आती है? क्योंकि पुरानी दुनिया से अभी भी ममत्व है। दुनिया बेचारी तो चिल्लाती रहती है। बच्चों में सर्विस करने का शौक और उमंग चाहिए। किन्हों को भल उमंग आता है परंतु सर्विस करने का ढंग नहीं आता है, तो सब कुछ चाहिए है ना। ऐसे नहीं उमंग है परंतु सर्विस करने का ढंग नहीं आता। हम्म, डायरेक्शन तो बहुत मिलते हैं, बाबा तो सब डायरेक्शन बताते हैं कैसे कैसे सेवा करो। लिखत भी बड़ी रिफाइन चाहिए। त्रिमूर्ति और झाड़ के चित्र तीस बाय चालीस के होने चाहिए। यह बहुत यूज़फुल चीज़ें हैं, परंतु इनका कदर बच्चों में कम है। भल संजय का बहुत मान है, हम्म, जगदीश भाई साहब का, परंतु वह गायन पिछाड़ी का है, जिसे कहते हैं अतीन्द्रिय सुख, गोप गोपियों से पूछो। वह भी पिछाड़ी की अवस्था का गायन है। हम्म, अभी वह सुख किसको थोड़े ही है। अभी तो रोते गिरते रहते हैं, माया थप्पड़ मार देती है। भल रोज आते हैं परंतु वह नशा थोड़े ही चढ़ता है। तुमको सर्विस के चांस बहुत मिलते हैं। तो बाबा चाहते हैं बच्चे ऐसे हों जिनमें उमंग हो, उत्साह हो, सर्विस का नशा हो। हम्म? अब कहते रहते हैं वन रिलीजन हो, वन गवर्नमेंट भारत में थी, उनको ही स्वर्ग कहा जाता था, परंतु कोई जानते नहीं। पाँच हजार वर्ष पहले राम के राज्य यानी सतयुग त्रेता में एक ही गवर्नमेंट थी, दो थी ही नहीं। वहां पर द्वैत नहीं होता। जो ताली बजे, जो लड़ाई झगड़ा हो।
यहाँ भी कहते रहते हैं हिंदू चीनी भाई भाई, फिर देखो क्या करते रहते हैं, फिर लड़ते भी रहते हैं, गोली चलाते रहते हैं। यह दुनिया ही ऐसी है। स्त्री पुरुष भी आपस में लड़ पड़ते हैं। स्त्री पति को भी थप्पड़ मारने में देरी नहीं करती, बाबा को सब पता है, है ना। घर घर में बहुत झगड़े रहते हैं। भारतवासी भी भूले हुए हैं कि पाँच हजार वर्ष पहले वन गवर्नमेंट थी, जहाँ थी वो लोग भी भूले हुए हैं। अभी तो अनेक गवर्नमेंट, अनेक धर्म हैं, तो ज़रूर झगड़ा रहेगा। जब इतने सब होंगे तो झगड़ा तो होगा ना। तुम बतलाते हो भारत में एक गवर्नमेंट थी, उसको कहा जाता है भगवान भगवती की गवर्नमेंट। लक्ष्मी नारायण का जब राज्य था तो वन गवर्नमेंट थी। भक्ति मार्ग होता ही बाद में है। सतयुग त्रेता में भक्ति होती नहीं। मनुष्य अपना अहंकार बहुत दिखाते हैं, परंतु ज्ञान कौड़ी का भी नहीं है। दिखाते तो बहुत है ना, लेकिन ज्ञान तो नहीं है। ज्ञान किसके पास है? ज्ञान सागर के पास है। यूं ज्ञान तो बहुत है ना, डॉक्टरी का ज्ञान, बैरिस्ट्री का ज्ञान, दुनियावी ज्ञान है ना। बाप कहते हैं जो डॉक्टर ऑफ फिलॉसफी कहलाते हैं उनके पास यह ज्ञान ज़रा भी नहीं है। ये वाला ज्ञान नहीं है। भले अपने को पीएचडी कहलाएं, डॉक्टरेट की डिग्री लें, परंतु ये वाला जो सच्चा ज्ञान है वो किसी के पास नहीं है। फिलॉसफी किसको कहा जाता है यह भी समझते नहीं। तो तुम बच्चों को सर्विस का शौक रखना है, क्योंकि ये ज्ञान किसी के भी पास नहीं है। तो हम अगर सर्विस का शौक नहीं रखेंगे तो उनको ये ज्ञान कौन देगा? स्थापना में मददगार बनना है, अच्छी चीज़ बनाकर देनी है। जैसे मनुष्य वैसा निमंत्रण दिया जाता है, जैसे मनुष्य होते हैं ना, अकॉर्डिंगली फिर इनविटेशन कार्ड उसी अकॉर्डिंग प्रिंट कराया जाता है। जैसे गवर्नमेंट में बहुत ऑफिसर्स हैं, एजुकेशन मिनिस्टर है, चीफ मिनिस्टर है, यहाँ भी ऑफिस होनी चाहिए।
डायरेक्शन निकले वह फिर अमल में लावे, बाबा चाहते हैं। अब देखो गोरखपुरी गीताएं निकलती हैं। हम्म, गोरखपुर की गीता बहुत मशहूर है ना। सब फ्री देने के लिए तैयार रहते हैं। जो भी संस्थाएं हैं उनको फंड्स बहुत हैं। कश्मीर का महाराजा मरा तो सारी मिल्कियत आर्य समाजियों को मिली, क्योंकि आर्य समाजी था। हम्म, तो सबके पास बहुत फंड्स हैं। सन्यासियों आदियों के पास भी बहुत पैसे रहते हैं। बाबा को सब पता है, चाहे सन्यासी हैं, आर्य समाजी हैं, कोई भी हैं, सबके अपने अपने सोर्स ऑफ इनकम होते हैं। तो सन्यासियों आदि के पास भी बहुत पैसे रहते हैं। तुम्हारे पास भी जो पैसा आदि है वह सब इस सेवा में लगा रहे हो ताकि भारत स्वर्ग बने। तुम स्वर्ग बनाने में मदद करते हो। रात दिन का फर्क है, उनकी मदद, उनकी सेवा, और हम जो मदद कर रहे हैं और हम जो सेवा कर रहे हैं, रात दिन का फर्क है। वह दिन प्रतिदिन नरकवासी बनते जाते हैं। तुमको अब बाप स्वर्गवासी बनाते हैं। है तो सब गरीब, ऐसे नहीं कि हम पैसे इकट्ठे करते हैं। हम्म? तुम तो कहते हो बाबा यह पाई पैसा सब यज्ञ में, सर्विस में लगा दो। इस समय तो सब आपस में लड़ते रहते हैं। वन गवर्नमेंट तो हो नहीं सकती। तो गवर्नमेंट को बताना चाहिए कि सूर्यवंशी चंद्रवंशी बरोबर वन गवर्नमेंट थी। तुम भी चाहते हो तो वह होगी ज़रूर। बाप स्वर्ग की स्थापना कर रहे हैं, वह है ही हेवनली गॉड फादर। हम वन डेटी गवर्नमेंट स्थापन कर रहे हैं, ऐसे ऐसे समझाना है। वहाँ डेविल गवर्नमेंट होती नहीं, उन सब का विनाश हो जाता है। तुम्हारे पास नॉलेज बहुत अच्छी है, बहुत काम हो सकता है। दिल्ली हेड ऑफिस है, हुँ? बहुत सेवा कर सकते हैं। वहाँ बच्चे भी बहुत अच्छे हैं, जगदीश संजय भी है, परंतु संजय तो सब है ना।
एक नहीं, केवल एक नहीं, बाबा कहते सब, है ना, ये टाइटल सबका है, सबको बाबा का ज्ञान, ये नॉलेज सब आत्माओं को देनी है, सब सेवा के निमित्त है। तुम हर एक संजय हो। अपना टाइटल आज का सभी याद रखेंगे, हम सब कौन हैं? संजय हैं। तुम्हारा काम है सबको रास्ता बताना। बाप तो अच्छी रीति समझाते रहते हैं, परंतु बच्चे अपने ही धंधे धोरी में, बच्चों आदि की संभाल में फंसे हुए हैं, है ना। गृहस्थ व्यवहार में रहते बाप के मददगार बने, वह नहीं है। कंप्लेंट कर रहे हैं बाबा। यहाँ तो सर्विस कर दिखाना है। वन गवर्नमेंट कैसे स्थापन हो रही है। यह चक्र ड्रामा देखो समय दिखा रहा है। जिसे रावण का चित्र बनाया है वैसे बड़ा चक्र बनाकर लिखना चाहिए। क्या अब कांटा आकर पहुंचा है? हम्म, दिखाओ कि कैसे इस बेहद की घड़ी में बस बारह बजने वाले हैं और इसके बाद सतयुग शुरू होने वाला है। फिर वन गवर्नमेंट होनी है। बाबा डायरेक्शन देते हैं। शिव बाबा तो गलियों में जाकर धक्के नहीं खाएंगे। अगर यह जाए तो गोया शिव बाबा को धक्के खाने पड़े। बच्चों को रिगार्ड रखना चाहिए। कभी भी बड़े बुजुर्गों को नहीं, खुद जाकर सेवा करनी चाहिए। यह सर्विस करना बच्चों का काम है। लिखना चाहिए क्या वन गवर्नमेंट जो भारत में थी वह फिर से स्थापन हो रही है। देखो बाबा तो बहुत सारी युक्तियां बताते हैं, अब हम बच्चों को अमल में लानी है। कितने वर्षों से यह यज्ञ रचा हुआ है। सारी दुनिया का जो कचरा है वह इसमें समा जाना है। है बहुत सहज, परंतु सभी को समझाने में समय चाहिए। राजा तो कोई है नहीं कि बस राजा ने जारी किया फरमान और सब तक पहुंच गया, है ना। तो ढिंडोरा तो पिटवा नहीं सकते, कोई एक राजा तो है नहीं यहाँ पर। किसी एक को सभी थोड़ी मानेंगे। पहले कोई भी नई इन्वेंशन निकलती थी तो राजाओं द्वारा उसका विस्तार कराते थे, क्योंकि राजा में ताकत रहती है। अभी तो अलग-अलग मेथड्स हैं एडवर्टाइजिंग करने के।
किंग बनते हैं या तो राजयोग से या बहुत धन दान करने से, बस दो ही तरीके हैं। यहाँ तो है ही प्रजा का राज्य, प्रजातंत्र है, तो राजा तो कोई है नहीं, एक गवर्नमेंट नहीं है। एक फकीर सिपाही भी गवर्नमेंट है। किसका पटका उतारने में देरी नहीं करते। ऐसे बहुत काम होते रहते हैं। दो पैसा दो तो बड़े मिनिस्टर को भी मार डालते हैं। हम्म? तो तुम बच्चों को सेवा का चांस लेना है। सब सेवा करेंगे ना, सोना नहीं है। जैसे सत्संग में कथा सुनकर फिर घर में जाकर वैसे ही बन जाते, कोई हुल्लास नहीं रहता। ऐसे बच्चों में भी हुल्लास कम है। हम्म, बाबा आज बहुत कंप्लेंट कर रहे हैं, तो हमें बाबा की इस कंप्लेंट का फिर जवाब देना है। उल्लास दिखाना है, उमंग दिखाना है ना, सेवा पर तत्पर रहना है, नींद नहीं करनी है। गवर्नमेंट का बगीचा होता है तो उसमें बहुत अच्छे फर्स्ट क्लास फूल होते हैं। उनकी डिपार्टमेंट ही अलग होती है। कोई भी जाएंगे तो पहले फर्स्ट क्लास फूल लाकर देंगे। बाप की भी यह फुलवाड़ी है। हम्म, फुलवाड़ी में फिर कोई आएंगे तो हम कैसे सैर कराएंगे, नाम बताएंगे, यह अच्छे अच्छे फूल हैं। बाबा का चेतन बगीचा है, तो इसमें सभी बाबा के रूहानी गुलाब हैं, अलग-अलग तरह के फूल हैं। तो बाबा कहते हैं ये अच्छे अच्छे फूल हैं, टांगर अक के भी फूल बैठे हैं, हम्म, चमकते नहीं हैं, सर्विस नहीं करते हैं। तो बाबा फूलों का एग्जाम्पल देकर बच्चों को बता रहे हैं, रोज कोई ना कोई को बाप का परिचय अवश्य देना चाहिए, पक्का कर लो। हम्म, बाहर जाते हैं, किसी से मिलते हैं तो सबको पहले ये बताना है बाबा कौन है। तुम तो हो गुप्त, कितने विघ्न पड़ते हैं, सर्विस लायक बने नहीं हैं। बाबा बार बार कहते हैं क्या मंदिरों में जाओ, शमशान में जाओ, भाषण जाकर करना चाहिए ना। बहुत सारे सेवा के स्कोप्स हैं।
बच्चों को सर्विस का सबूत देना है। सैकड़ों से कोई निकलेंगे। मित्र संबंधियों आदि को भी समझाना चाहिए। यहाँ आने से डरते हैं, हम्म, तो घर में जाकर समझा सकते हो। कई लोग हेजिटेट करते हैं सेंटर जाने में, तो घर में समझा सकते हो। बाप का परिचय मिलने से बहुत खुश हो जाएंगे। बाबा कहते सर्विस में थकावट नहीं होनी चाहिए ना, सेवा में थकावट नहीं होनी चाहिए। सौ में से एक निकलेंगे। बादशाही स्थापन करने में सहन ज़रूर करना पड़े। तो पहले से ही बाबा बता रहे हैं, एक तो थकना नहीं है, दूसरा सहन करना पड़ेगा। जब तक गाली नहीं खाई है, हम्म, तब तक कलंगीधर नहीं बनेंगे। कलंगीधर बनना है ना, तो कलंक तो लगेंगे। ज्ञान का नशा चढ़ा हुआ है, परंतु रिजल्ट कहाँ? अच्छा, दस बीस को ज्ञान दिया, हम्म, उनसे एक दो जागे, वह भी बतलाना चाहिए ना। सर्विस का शौक चाहिए, तब बाबा इनाम देंगे। बाबा का, हम्म, बाप का परिचय दो, तुम्हारा बाप कौन है, तब ही फिर वर्षे का नशा चढ़े। तो पहले बाबा का परिचय, फिर वर्षा। तुम भाषण करो। वर्ल्ड में सिवाय ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारियों के वर्ल्ड की हिस्ट्री जियोग्राफी कोई भी नहीं जानते। चैलेंज करो। देखो बाबा कितना उमंग उत्साह दिला रहे हैं, तो बिल्कुल जोर शोर से सर्विस में लग जाना है। तो भाषण करो, चैलेंज करो। बाबा ने शमशान की बात उठाई, तो तुमको शमशान में जाकर सर्विस करनी चाहिए। हम्म, धंधा धोरी तो फिर भी छः आठ घंटा करेंगे, बाकी समय कहाँ चला जाता है? पूछ रहे हैं बाबा, चौबीस घंटे होते हैं ना, तो बाकी समय कहाँ चला जाता है? ऐसे फिर ऊंच पद पा नहीं सकेंगे। बाबा कहेंगे तुम आए हो नारायण को व लक्ष्मी को वरने, परंतु अपनी शक्ल तो देखो। शक्ल देखना यानी अपने कर्मों को देखना, अपनी स्थिति को देखना, अपने पुरुषार्थ को देखना। तो अगर ऐसा ऊंच पद पाना चाहते हो तो फिर इतनी सेवा भी करनी पड़ेगी।
बाबा समझाते तो ठीक हैं, हम्म, बाबा समझाते तो ठीक है ना। एक ही टॉपिक उठाओ, वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी आकर समझो कैसे रिपीट होती है, अलग-अलग तरीके हैं समझाने के। अखबार में डालो, हॉल लेने की कोशिश करो, तुमको तीन पैर पृथ्वी नहीं मिलती, पहचानते नहीं हैं। हम्म, ये है साकार मुरली, तो पहले की बातें हैं, अभी तो सब पहचानते हैं ब्रह्मा कुमारियों को। तुम हो परम धाम के फॉरेनर्स। हम्म, तो पहले बाबा ने क्या टाइटल दिया? संजय। अब दूसरा, तुम कौन हो? परम धाम के फॉरेनर्स। आत्माएं सब परम धाम से आई हैं। तो यहाँ सब कौन हुए? फॉरेनर्स हुए ना। परंतु तुम्हारी यह भाषा कोई समझते नहीं। यहाँ साकार में नहीं बताया जाता कि पाँव छुओ, यह करो। हम्म? जैसे साधु महात्माओं के पाँव चूमकर धोकर पीते हैं, हम्म? उसको तत्व पूजा कहा जाता है। पांच तत्वों का शरीर है ना। भारत का क्या हाल हो गया है। तो बाप कहते हैं सर्विस का सबूत दो। देखो भारत का क्या हाल हो गया है, तत्वों की पूजा करने लगे हैं, तो इसलिए सेवा करनी है। सभी को सुख दो। यहाँ तो बस यह तात लगी रहे, यह चिंता रहे, बुद्धि योग बाप के साथ हो, ये चिंता रहेगी कैसे सबको बाबा का परिचय दें, कैसे सबको सुख दें। गीत, माता तू सबकी भाग्य विधाता, माता जगत अम्बा भाग्य विधाता है। पद माता पाती है। वह भी कहती शिव बाबा को याद करो, मैं भी उनसे धारण करके औरों को धारण कराती हूँ, सौभाग्य बनाती हूँ। तुम हो भारत के सौभाग्य विधाता, न सबका भाग्य बनाने वाले। तो कितना नशा होना चाहिए। जो मम्मा की महिमा सो बाप की महिमा, सो दादे की। तुम बच्चों को यज्ञ की स्थूल सेवा भी करनी चाहिए, तो रूहानी सेवा भी जरूर करनी चाहिए। मनमना भव का मंत्र सबको देना है।
मन मना भव यह है मनसा, मध्याजी भव यह है वाचा। मनसा से मन बुद्धि से बाबा को याद करना है और वाचा से फिर सृष्टि चक्र का ज्ञान बताना है। स्वर्ग क्या है, कैसा है, कैसे स्थापन हो रहा है, कैसे विष्णुपुरी बन रही है, सब बताना है। तो मनसा से मन मना भव, वाचा से मध्याजी भव। हम्म, मध्याजी भव यह है वाचा। इसमें कर्मणा भी आ गई। कन्याओं को सर्विस में लग जाना चाहिए। गांव में सर्विस अच्छी होती है, हम्म, बड़े शहरों में बहुत फैशन है, टेम्पटेशन बहुत है, तो क्या करें। वैसे भी देखा जाता है गांव वालों में भावना बहुत होती है। क्या बड़े शहरों को छोड़ दे फिर? हम्म, ऐसे भी नहीं। हम्म, गांव की भी सेवा करनी है, शहरों की भी। बड़े शहरों से, साहूकारों से आवाज़ निकलेगा। बाकी दुनिया को तो इस मन मना भव के छू मंत्र से स्वर्ग बनाना है। बाप बैठ समझाते हैं, यह जगदम्बा कौन है? यह है भारत की सौभाग्य विधाता। इनकी शिव शक्ति सेना भी मशहूर है। हेड है जगदम्बा। हम्म, अर्थात भारत में वन गवर्नमेंट की स्थापना करने वाली हेड कौन? जगदम्बा। भारत माता शक्ति अवतारों ने भारत में वन गवर्नमेंट स्थापन की है श्रीमत के आधार पर। अच्छा,
हम एक मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता का याद प्यार और गुड मॉर्निंग।
रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को गुड मॉर्निंग, नमस्ते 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 बाबा। धारणा के लिए मुख्य सार है, पहला, बुद्धि योग एक बाप से रखना है। मन मना भव के छू मंत्र से इस दुनिया को स्वर्ग बनाना है। दूसरा, सर्विस में कभी थकना नहीं है। स्थूल सेवा के साथ साथ रूहानी सेवा भी करनी है। मन मना भव का मंत्र सबको याद दिलाना है।
वरदान है बाप समान हर आत्मा पर कृपा व रहम करने वाले मास्टर रहम दिल भावा। क्या वरदान मिला? मास्टर रहम दिल भावा। कैसे बनेंगे? जब बाबा के समान हर आत्मा पर कृपा व रहम करेंगे। जिसे बाप रहम दिल, हम्म, जिसे बाप रहम दिल है, ऐसे आप बच्चे भी सब पर कृपा व रहम करेंगे, क्योंकि बाप समान निमित्त बने हुए हो। ब्राह्मण आत्मा को कभी किसी आत्मा के प्रति घृणा नहीं आ सकती, चाहे कोई कंस हो, जरासंधी हो या रावण हो, कोई भी हो, लेकिन फिर भी रहम दिल बाप के बच्चे घृणा नहीं करेंगे। परिवर्तन की भावना, कल्याण की भावना रखेंगे, क्योंकि फिर भी अपना परिवार है। परवश है, परवश के ऊपर घृणा नहीं आती। तो बाबा ने हमें हर बात का ज्ञान दे दिया है। हर आत्मा का अपना अपना पाठ है। आत्माएं माया के वश होकर घृणा करती हैं, ईर्ष्या करती हैं, परंतु हमें समझदार होकर सबके प्रति रहम भाव रखना है, किसी के प्रति घृणा नहीं रखनी है, है ना। स्लोगन है, मास्टर ज्ञान सूर्य बन, शक्तियों रूपी किरणों से कमजोरी रूपी किचड़े को भस्म कर दो। ऐसे ऐसे ड्रिल करनी है। मास्टर ज्ञान सूर्य बनकर शक्तियों रूपी किरणों से अपने अंदर की कमजोरियों को खत्म करना है। हम्म, तो आज सभी क्या होमवर्क करेंगे? बाबा ने टाइटल दिया, हम सब कौन है, है ना। परम धाम से यहाँ आए हैं तो कौन है? फॉरेनर्स हैं। तो इसी स्थिति में रहेंगे जैसे कि मैं इस दुनिया में फॉरेनर हूँ, हम्म, आया हूँ जाने के लिए, जैसे मेहमान आते हैं तो अपने को इस देह से, दुनिया से, संबंधों से न्यारा। जैसे फॉरेनर होते हैं ना, तो वो अलग होते हैं, दिखते भी अलग ही हैं, है ना, उनका स्टाइल भी अलग ही होता है। तो हमें भी सदा महसूस हो कि हम तो वास्तव में परमधाम के निवासी हैं, हम तो ज्योति बिंदु आत्मा है। ये पंच तत्वों की दुनिया में आए हैं, घूमेंगे, अपना पार्ट अदा करेंगे, फिर चले जाएंगे। तो बिल्कुल न्यारी और प्यारी अवस्था से फॉरेनर बनकर हर एक कर्म करेंगे। हम्म? तो आज सभी यही अभ्यास करेंगे कि मैं फॉरेनर हूँ। ओम शांति।
प्रभु तुमको समर्पित करते हैं, प्रभु तुमको समर्पित करते हैं अपना ये जीवन सारा। तू ही सच्चा जीवन साथी है प्रभु इस दुनिया में हमारा, प्रभु इस दुनिया में हमारा। प्रभु तुमको समर्पित करते हैं अपना ये जीवन सारा। तू ही सच्चा जीवन साथी है प्रभु इस दुनिया में हमारा, प्रभु इस दुनिया में हमारा। प्रभु तुमको समर्पित करते हैं। हम बन के रहेंगे प्रभु व्रता, करते हैं आपसे वादा। सदा करेंगे पालन तेरी स्नेह से हर मर्यादा। हम बन के रहेंगे प्रभु व्रता, करते हैं आपसे वादा। सदा करेंगे पालन तेरी स्नेह से हर मर्यादा। सर आँखों पर रखेंगे हम, सर आँखों पर रखेंगे हम, जो मिलेगा तेरा इशारा, जो मिलेगा तेरा इशारा। प्रभु तुमको समर्पित करते हैं अपना ये जीवन सारा।
जिस हाल में तू रखेगा प्रभु हमें सब कुछ है मंजूर। उम्मीद तेरी जो हमसे है उसे करेंगे पूरा जरूर। जिस हाल में तू रखेगा प्रभु हमें सब कुछ है मंजूर। उम्मीद तेरी जो हमसे है उसे करेंगे पूरा जरूर। दिल करता है आभार तेरा, दिल करता है आभार तेरा, तूने हमें स्वीकारा, तूने हमें स्वीकारा। प्रभु तुमको समर्पित करते हैं अपना ये जीवन सारा। सम्मान तेरा बढ़ाएंगे हम मेरे त्रिलोकी नाथ। मन वचन और कर्म से तुझे रखेंगे अपने साथ। सम्मान तेरा बढ़ाएंगे हम मेरे त्रिलोकी नाथ।